तो गाइस अभी के टाइम पे ना हमारे फ्री फायर गेम के अंदर एक बहुत ही तगड़ा ग्लिच चल रहा है और वो जो ग्लिच है वो ये है कि हमारा जो मोबाइल का नेटवर्क है ये बिल्कुल ही सही है, बिल्कुल ही सही है, लेकिन इसके बाद भी हम लोगों को हमारे गेम के अंदर हाई पिंग का प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रहा है। और भाई ये जो हाई पिंग का जो प्रॉब्लम है ना, ये अभी के टाइम पे सिर्फ और सिर्फ मेरा आईडी में नहीं हो रहा है, ये वाला जो प्रॉब्लम है ये मैक्सिमम बंदों के आईडी में देखने के लिए मिल रहा है। बेसिकली यहाँ पे आप लोग देखो कि मेरा जो नेटवर्क है ये बिल्कुल ही सही है, बिल्कुल ही सही है, मतलब कि मैं यूट्यूब चला रहा हूँ और मेरा जो यूट्यूब है वो बिल्कुल ही मक्खन की तरह चल रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि यूट्यूब मेरा पूरा मक्खन की तरह चल रहा है, लेकिन भाई जैसे ही हम लोग गेम के अंदर जाते हैं हमारा जो पिंक है वो हाई हो जाता है। तो अगर आप लोगों के साथ भी ये हाई पिंग वाला प्रॉब्लम हो रहा है तो भाई आप लोगों ने बिल्कुल ही सही वीडियो पे क्लिक किया है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को हाई ping problem का सोल्यूशन बताने वाला हूं। तो फिर इस वाले वीडियो को बिना स्किप करे पूरा का पूरा एंड तक देखना। एंड गाइस आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल होने वाला है, सो प्लीज इस वाले वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। एंड गाइस अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लेना। तो चलिए गाइस आज के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं बिना किसी देरी के। तो गाइस अगर आपका नेटवर्क स्लो है तो फिर आप लोगों को गेम के अंदर हाई पिंग का प्रॉब्लम देखने के लिए मिलेगा। लेकिन गाइस अगर आपका नेटवर्क बिल्कुल ही सही है, बिल्कुल ही सही है, लेकिन उसके बाद भी आप लोगों को गेम के अंदर हाई पिंग का प्रॉब्लम देखने के लिए मिलता है तो भाई इसमें आपके नेटवर्क की कोई भी गलती नहीं है, इसमें गेम की गलती है, ठीक है, गेम की गलती। मतलब कि आप लोग खुद ही सोचो, आप लोग यूट्यूब चला रहे हो यूट्यूब चल रहा है, फेसबुक चला रहे हो फेसबुक चल रहा है, लेकिन जैसे ही गेम को ओपन करते हो आपका पिंग हाई हो जाता है। तो इसका मतलब यही हुआ ना कि आपके नेटवर्क की कोई भी गलती नहीं है, ये गेम की गलती है। तो भाई अब हम लोग बात करते हैं कि ये वाला प्रॉब्लम हम लोगों को क्यों देखने के लिए मिलता है। तो गाइस अगर एक ही गेम को एक ही टाइम पे बहुत सारे लोग खेलते हैं तो भाई हम लोगों को हमारे गेम के अंदर ये वाला प्रॉब्लम देखने के लिए मिलता है। अब भाई कल मैं रात के 12 बजे सीएस रैंक खेल रहा था, रात के 12 बजे। अब भाई रात के 12 बजे मैं अकेला थोड़ी गेम खेलता हूँ, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि रात के 12 बजे गेम को खेलते हैं। और भाई जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि अभी के टाइम पे हमारे गेम के अंदर न्यू रैंक सीजन आ चुका है, तो इसी वजह से बहुत सारे लोग गेम को बहुत टाइम तक खेलते हैं। एंड गाइस इसी रीजन से हम लोगों को गेम के अंदर हाई पिंग का प्रॉब्लम देखने के लिए मिलता है। तो अभी हम लोग आते हैं मेन मुद्दे पे, मतलब कि गाइस हम लोग हाई पिंग के प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करें। तो भाई देखो एकदम इजी ट्रिक है जो कि मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। गाइस सबसे पहले तो आपको गेम के अंदर चले आना है, then guys आपको गेम के सेटिंग्स के अंदर चले जाना है। गाइस यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा क्लियर कैच का, सिंपली आपको तीन बार क्लियर कैच कर देना है। तो मैं यहाँ पे तीन बार क्लियर कैच कर देता हूँ। गाइस क्लियर कैच करने के बाद आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन दिख रहा होगा सेंड रिपोर्ट का, तो सिंपली आपको सेंड रिपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड गाइस जैसे ही आपका रिपोर्ट सक्सेसफुल हो जाए आपको सिंपली गेम को मिनिमाइज कर देना है। Then guys आपको अपने मोबाइल के सेटिंग्स के अंदर चले जाना है एंड यहाँ पे ना आपको ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। गाइस ऐप्स के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको फ्री फायर या फिर फ्री फायर मैक्स को ढूंढ लेना है। तो मैं यहाँ पे फ्री फायर मैक्स को ढूंढ लेता हूँ एंड गाइस मुझे मिल चुका है फ्री फायर मैक्स, तो बस इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो गाइस यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा फोर स्टॉप का, तो सिंपली आपको फोर स्टॉप पे क्लिक कर देना है।
गाइस फोर स्टॉप पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। एंड गाइस यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा स्टोरेज का, सिंपली आपको स्टोरेज वाले ऑप्शन के अंदर क्लिक कर देना है। गाइस स्टोरेज के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्लियर कैच का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, सिंपली आपको क्लियर पेज पे क्लिक करके फ्री फायर का क्लियर कैच कर देना है। एंड गाइस बस इतना सब कुछ करने के बाद आपको फ्री फायर को दोबारा से लॉग इन कर लेना है। तो गाइस मैं आ चुका हूँ गेम के अंदर और ये मैंने सी एस रैंक के ऊपर क्लिक कर दिया और यहाँ पे मैंने सी एस रैंक पे स्टार्ट कर दिया। एंड गाइज मेरा जो गेम है वो स्टार्ट हो चुका है। एंड अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि मेरा जो पिंक है वो हाई अभी भी है या फिर नहीं। तो गाइज मैं आ चुका हूँ गेम के अंदर एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि मेरा जो पिंक है वो बिल्कुल ही सही हो चुका है। तो गाइज इस वाले ट्रिक का यूज करके आप लोग अपने हाई पिंग के प्रॉब्लम को बिल्कुल ही सही कर सकते हो। लेकिन अगर इतना सब कुछ करने के बाद भी आप लोगों का जो हाई पिंग का प्रॉब्लम है वो सही नहीं होता है तो भाई आप लोग मुझे कॉमेंट करके बता सकते हो, मैं इसके ऊपर एक और वीडियो बना दूंगा स्पेशली आप लोगों के लिए। सो आई होप गाइस आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो थोड़ा सा ही पसंद आया है सो प्लीज यार इस वाले वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। तो गाइस आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।